नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंग खना हुमियोपैथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे एपिलिप्सी के विशे में, यह नि मिर्की के दौरे के विशे में एपिलिप्सी साथियों एक खतनाक मिडिकल कंडिशन होती है जिसमें कि आपका सेंटरल नर्वर्स सिस्टम जो ब्रेन का होता है आपके दिमाग का जो सीनेस होता है सेंटरल नर्वर्स सिस्टम वहाँ एबनॉर्मली बिहेव करने लगता है और abnormally behave करने से वहाँ seizures को पैदा करता है जिससे कि आपको unconscious ने सा सकती है लेकिन बिमारी आप सुनके भी आपको लग रहा होगा कि बुरी बिमारी है खतरनाक बिमारी है लेकिन आप नगबड़ाएं होमियोपैथी में एपिलिप्सी को ठीक करने की बहुत कारगर दवाएं हैं वहाँ दवाएं जो आपके इन episodes को कम करके सीजर के जो episodes होते उनको कम करके आपको समाने कर देते हैं हम आपको बताएंगे ऐसी 10 कारगर दवाएं जो आपके मदद करेंगी सबसे पहले साथियों इस पर बात कर लेते हैं कि एपिलिप्सी होती क्या है एपिलिप्सी साथियों यानि मिर्की का दौरा Central Nervous System का वह इस्तिती होती है कि जब वह एबनॉर्मल हो जाता है जब वह एबनॉर्मल हो जाता है तो वह आपको सीजर प्रिड्यूस कराता है सीजर प्रिड्यूस करने की स्थिती में साथियों या तो आपको कुछ पल के Unconsciousness की स्टेट आ जाती है जिसमें आपको कुछ पल की बिहोशी आ जाती है और फिर आप रिकवर कर जाते हैं और किनी परिस्थितियों में यह होता है कि आपको बिहोशी भी आती है और आपकी Muscles, Hand की और Legs की टुच करने लगती है जटका काने लगती है यह हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है पिलिप्सी में लेकिन अगर आपके ऐसा है तो आपको डॉक्टर से मिलना है एक बार सा करें का Unconsciousness आती है या सीजर पड़ते हैं तो माना जाता है कि इस मरीज को एपिलिप्सी का मरीज है या यह एपिलिप्सी का मरीज है जहां तक साथियों एपिलिप्सी के सिम्टम्स की बात है तो एपिलिप्सी में हर कुछ सिम्टम हो सकता है जब भी आपका ब्रेन का Central Nervous System सिम्टम यारी CNS abnormally behave करेगा जिस पार्ट को बाड़ी के वहाँ abnormal signal देगा वहाँ seizure का हिस्सा हो सकता है कि नॉर्मली साथियों इसका सिम्टम होता है अनकॉंशनेस हा जाना हाथ पेरों में ट्विचिंग होना ब्योशी कुछ पल बने रहना ज्यादास थोड़ी देर के लिए चले जाना और वीक्नेस बहुत आना इन सारे एपिसोर्स के बात यहां सिम्टम्स होते हैं एपिलिप सिजर साथियों दो प्रकार के होते हैं पहला होता है सीज़र्स और दूसरा होता है कॉंप्लेक्स सीजर्स फोकल सीजर्स कि सातियों खाज बात ही होती कि focal seizure जो है वहाँ brain के एक part में जब brain के एक part के कारण पार्ट और brain के कारण unconsciousness आती है तो उसको focal seizure कहते हैं इसमें पूरा brain मरीज का effect नहीं होता है focal seizure साथियों दो प्रकार के होते हैं एक होता है focal seizure without loss of consciousness इसमें साथियों यह होता है कि व्यक्ति को एक unconsciousness की stage आती है लेकिन वो unconscious नहीं होता है मरीज क्या करता है बस चीजों को देखता रहता है एक unaware हो जाता है जब unawareness हो जाती है जैसे unaware हो गया उसे आसपास क्या हो रहा पता नहीं आसमान को देखने लगा कुछ इस तरह के reaction करने लगा तो इसको कहते हैं focal seizure without loss of awareness यानि उसकी awareness नहीं खतम हो रही या unconscious वो नहीं हो रहा है लेकिन वो किसी चीज को stare करने लगता है गलेर करने लगता है तो उसको कहते है focal seizure without loss of consciousness दूसरे पहकार का seizure साथियों जो होता है वहाँ होता है focal seizure with loss of consciousness किसी मरीश को seizure पढ़ा जटका आया और उसको बिहोश हो गया कुछ पल के लिए अगर वहाँ इस तितिय साथियों तो यहा focal seizure with loss of consciousness है यहाँ भी एक focal seizure का पार्ट होता है फिर साथियों दूसरी इस तितियों जो की होती जनलाइज सीजर जनलाइज सीजर साथियों वहाँ इस तितिय होती है कि जब आपका पूरा brain एक तरह से react करता है यानि पूरा brain आपको seizure cause करने का कारण होता है तो अगर यह इस तितियों साथियों तो इसको जनलाइज सीजर कहते हैं या छे प्रकार के होते हैं लेकिन अब इसको absence seizure कहते है वहाँ सीजर होती है जब कुछ देर के लिए बच्चा awareness को खर्म कर देता है और आपने होटों को बीचने लगता है या आसमान की तरफ देखने लगता है उसको कहते है absence seizure दूसरा जो साथियों generalized seizure होता है उसको कहते है tonic seizure tonic seizure वहाँ सेजर होती है जब आपकी muscles में stiffness आ जाती है खिचा हो आजाता है और आपको जड़के पढदे है उसको कहते है tonic seizure तीसी सेजर होती वहाँ साथ होती é tonic seizure की generalized seizures में जब आपकी muscle collapse कर जाती है आप गिर जाते है एकदम से muscles जो है वो collapse कर गई, atonic हो गई और आप गिर गई वहाँ स्थिती जो होती है उसको कहते है atonic seizure फिर एक तरहां के साथ ही जिनको कहते है clonic seizure clonic seizure वहाँ स्थिती होती है कि जब आपका rhythmic रूप से muscles का contraction हो मतलब एक लय में, एक fixed pattern में आपका muscle contraction शुरू हो जाए seizure के साथ तो इसको कहते है clonic seizure फिर एक स्थिती होती है साथियो myoclonic seizure myoclonic seizure वहाँ स्थिती होती है जिसमें आपकी muscles twitch करती हैं जटका मारती है muscles जो है कहीं पे भी जटका मारने लगेंगी इसको कहते है myoclonic seizure यहाँ भी एक तर辰ह का generalized seizure होता है सबसे खतरनाक seizure जो होता है साथियो वहовाँ होता है tonic clonic seizure Tonic clonic seizure में क्या होता है कि आपकी muscles इसको पहले grand mal seizure कहते थे अब इसको tonic clonic seizure कहते है इसमें क्या होता है आपकी muscles shake भी करती है और twitch भी करती है और unconsciousness भी आती है तो अगर या इस्थिति आप में हो तो उसको tonic-clonic seizure के रूप में categorize करा जा सकता है ये ते साथियों 6 तरह के seizure जो आपके हो हो सकता है विसे आपको थोड़ा boring लग रहा हो लेकिन अपने बारे में जानना या जो मरीज को यहाँ दिक्कत है उसको उसके बारे में बताना भी एक बहुत अच्छा काम है आपको जानकारी होगी तो आप औरों को पता पाएंगे साथियों नंबर एक दवाहुमियोपैथी में जो आपका epilepsy यानि मिर्गी के दौरे खतम करने की है वहाँ है सिस्कुटा विरोसा सिस्कुटा विर 30 पावर में दो दो बोन दिन में तीन बार हर वो व्यक्ति ले सकता है जिसको की खतरनाक रूप से पतलब जिसको बाड़ी पूरा एट जाता हो उसका पैर जमीन पे और पूरा धर पीट अकड़ के पीछे जमीन पे इस तरह की स्थिती में वो लेट जाता हो तो उसको ठीक करने की हुम्योपैती में बहुत कारगर दवा सिस्कुटा विरोसा है सिस्कुटा विरोसा के मरीच को ना शोर पसंद होता है अवाज पसंद होती है ना लाइट पसंद होती है बस उसका पूरा सरीर जब उसको मिर्गी का दोरा पड़ता है तो वो अकर जाता है नीला पड़ जाता है और खास तोर से बच्चों में सिस्कुटा विरोसा बहुत अच्छा काम करती है तो अगर आपको एपिलिप्सी है तो एक बार आप सिस्कुटा विर्थाटी पावर में लेकर दो दो बूंदित में तीन बार उस एपिलिप्सी की जो वो आता है पिसोर साथे, सीजर साथे उसको कम करने का सफल प्यास कर सकते है एक सिटी आ सकती है साथियों किसी में कि एगर कोई बच्चा है, कोई बच्ची है वो प्यूबर्टी की स्टेज अटेन कर रही है और उस समय उसको मिर्गी के दौरे पढ़ने शुरू हो गए तो अगर यह एस्टिती हो साथियों कि आप जब प्यूबर्टी की स्टेज अटेन कर रहे हो उस समय आपको मेंस्स आपका बहुत इरेगुलर हो और आपको मिर्गी के दौरे पढ़ते हो एपिलिप्टिक फिर्स पढ़ते हो तो उसको ठीक करने की हुमियों पैथी में बहुत कारगरतबा है कॉस्टिकम आप कॉस्टिकम दो सव पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले ले आप देखेंगे कि आपका यहाँ जो सप्रेशन आफ डिश्चार्जेज हो रहा है पीरियड इरेगुलर हो रहा है वहाँ भी ठीक हो गया अगर आप बेट बेटिंग करते हैं या यूरीन का इन कॉंटिनेंस से पेशाप को रोक नहीं पाते हैं वहाँ भी सही हो गई और आपके मिलगी के दौरे यानि एपिलिप्टिक फिट्स पढ़ना भी बंद हो गया एक इस्थिती साती हो आती है कि आपके भारी कब्स रहती हो जब आपको जिए दिन कन्वल्जन्स पढ़ने वाले रहते हो एपिलिप्टिक फिट आने वाला रहता हो और शरीर में कब्स की स्थिती पैदा हो जाती हो तो अगर यहाँ पिकुलियर सिम्टम आप ढूंड पाते हैं एसास कर पाते हैं तो आप प्लंब मेट्टे लिकम थार्टी दो दो बून दिर में तीन बार ले लेंगे और यहाँ दवा लेने से आपकी कपजियत भी खतम होगी और जो एपिलिप्टिक फिट के दोरान होने वाली कपजियत उससे पहले और बाद में होने वाली कपजियत है वहाँ भी खतम होगी एक साथियों स्थिति आती है एपिलिप्टिक पेशिंट में कि उसके एपिलिप्सी के अटैक के दौरान बहुत तेज सांस पूलने लगी और एठन होने लगी खिचाओ होने लगा तो अगर यहां स्थिति ये सातियों कि उसकी सांस थम नहीं रही है एपिलिप्टिक के अटैक के दोरान तो उसी स्थिति को ठीक करने की हुमियोपैती में बहुत कारगर दबाए हाइडोसाइनिक एसिड आप हाइडोसाइनिक एसिड 6X पावर की दो-दो टैबलेट दिन में तीन बार दे सकते हैं इसको आप कुछ एक हफते दे दे तो आप देखेंगे कि एक तो एपिलिप्टिक अटैक पड़ेगा नहीं और अगर किसी को पड़ा भी तो उसमें जो उसकी सांस की घुटन है सांस ना ले पाने की दिक्कत है वहाँ काफी हथ तक कम या खत्म हो जाएगी एक स्थिती साथियों आती है जैसा भी हमने सिंटम में बताया एपसेंस सीजर सातियों उस तरह का सीजर होता है जो खास तोर से बच्चों में पाय जाता है इसको पहले पेटिट माल सीजर कहते थे इसमें बच्चा जो है वहाँ आसमान की तरफ देखने लगता और अपने होस को बीचने लगता है तो अगर किसी के एपसेंस सीजर यानि पेटिट माल सीजर है तो उसको ठीक करने के हुम्योपैथि में बहुत कारगर दवा है आप आटी मीजिया वलगैरिस थर्टी पावज में दो दोगून दिन में तीन बार हर उस बच्चे को जे सकते हैं जिसको कि epilepsy का episode आता हो, seizure आता हो उसको भीयोशिया unconsciousness आती हो और जब उसको consciousness रहती हो तो वह आपने होट को भीचता हो और आसमान की तरफ एक टक देखता ओँ इस तरह का symptom हो अगर तो उसको ठीक करने के हूमे उपैटी में बहुत कारगर जबा आटीमीजी आ है एक इसी ती आती है सातियों कि आपको बच्पन से अटैक पढ़ते हो और आज आप 50-60 साल के हो गए लेकिन आपको अटैक पढ़ते हो हला कि आपको अटैक का एपिलिप्सी के सफर बहुत लंबा हो गया सातियों लेकिन अगर आज आप हमारी बात को सुन रहे हैं तो इसको भी ठीक करने की उमोपैटी में दवा है चाहिए आप 60 साल के हो गया हूँ और दवा का नाम है सोलेनम कालेंस सोलेनम बहुत कारगर दवा है एपिलिप्टिक फिट्स की उस इस्तिती में कि आपको बचपन से चाहिड लूट से अटैक पढ़ रहे हो और आप आज बड़े हो गए आप 40 साल के हो गए अब भी आपको अटैक पढ़ रहे हैं तो इतने लंबे आपकी बीमारी के सफर को सुलेनम बबा साही करके आपको स्वस्त बनाने की छंता रखती है एक बार इस दवा को ट्राय करके जरूर देखें एक सातियों स्टिती होती है एपिलिप्टिक पेशिंट्स में कि उनको डर और घबरहट के बाद एपिलिप्टिक अटैक उनके जैसे जिस वक्त भी ऐसा मौका जीवन में आ रहा है कि उनको बहुत डर या गवराट लग रही है और उसके बाद उसको एपिलिप्टिक फिट पढ़ गया अगर यह एस्टिती किसी में हो तो तो ठीक करने की हुम्योपैथि में बहुत कारगर दबा है आर्जिंटम लेतरिक हम पर ज्यबें के फिलिप्टिक फिट को भी खतन कर देकिंगी और आपको एक तरह से पुनर जीवित कर देगी अर्जिंटम नइट्रिकम के मोरीज में साध्य जो ए प्लिप्टिक फिट पढ़ता है फिट के बाद मरीज चार से पांच गंटा सोता है उसको नींद आती है यहां प्रिकुलर सिम्टम होता है तो अगर यहां सिम्टम है तो आपकी ट्रग प्रेगनेंट हो और उनके इस तरह के अटेक पढ़ रहे हो तो इसको ठीक करने के हुए बहुत कारगर दबा है क्यूप्रम मिटैलिकम आप क्यूप्रम मेट 30-22 दिन में 3 बार ऐसे हुद हर महिला मरीश को या किसी भी मरीश को दे सकते हैं जो या तो महिला मरीश प्रेगनेंट हो या फिर अन्य मरीश जिनको की पैरों में एठन और मरोड और ट्विचिंग और खिचाओ होता हो तो क्यूप्रम मेट बहुत अच् पढ़ रहे हूं हफते में एक अटेक पढ़ रहा हूं और उसके मन में विचार बहुत जाद आते हो अगर यहां मेंटल्स उसमें हैं और उसको हफते में एक अटेक या नि बहुत फ्रीक्वेंट अटेक पढ़ रहा है उस इस्तिती में इन अटेक्स को कम करने की एपिलिप यहां दबाव उस्विक्ति की मदद अवस्थिक करेगी एक साथियों इस्थिति आती है कि कि किसी को सिम्टम आता है कि किसी को एपिलिप्टिक फिट पड़े और उसके बाद फिट के दौरान उसका यूरीन और स्टूल उसको पार्टी हो जाए और उसके पेशाब इन वालेंटरी रूप से बिना कंट्रोल के निकल जाए अगर सातियों यहां इस्थिती है तो इसको ठी करने कि हुमें पैथी में और मारीज को एपिलिप्टिक फिट को ठीक करने की बहुत अच्छी दवाiga है नक्स वघूमिका थार्टी पावर में दो क्यूंस दिन में तीन बार हर वो मरीज ले सकता है जिसको एपिलिप्टिक फिट पड़ता हो और पघंदे के चड़ा होता है उसे छोटी-छोटी बात पर लड़ता जगड़ता है और इधर-उदर कहता रहता है और आम तोर पे नक्स-फोमिका के मरीज का ठीक नहीं होता है अगर यहाँ सिम्टम्स आप में हैं तो आपकी निश्यत रूप से दवा नक्स-फोमिका है एक साथियों बड़ा कॉमन कॉज होता है एपिलिप्सी का मिर्गी के दौरे का कि मरीज को जो है वहां जैसे ब्राइट ला से बहुत चमकडार रोशनी से मिर्गी के दौरे परते हों एपिलिप्सी के फिट्स परते हों तो वहां हुमिकाती से ठीक हो सकते हैं और इसको ठीक करने के में में दबाया स्ट्रेमनियम我觉得 20225 दिन में तीन बार ले सकते हैं यहाँ दबा आपके पिलिफिक फिट्स को भी ख तो अगर या इस्टिति वो सातियों तो इसको ठीक करने के उम्योपैटी में दो बहुत कारगर दवाये, पहली दवाये लेकैसिस और दूसरी दवाये बुफोराना, लेकैसिस वनियम की तीन खुराग पच-पच मिट के फासले पर वीकली आप ले सकते हैं, और बुफोराना सुबा उठें तो आपको मिर्गी का दोरा पड़े, यानि एपिलिप्टिक सीजर हो, तो अगर या इस्टिति आपके होती है, तो इसको ठीक करने के उम्योपैटी में बहुत कारगर दवा है, हायोसाइमस, आप हायोसाइमस थार्टी दो दोबून, तिन में तीन बार ले सक मिर्ग पड़ा हो, बहुत भारी कनबल जंस आपको हो रहे हैं, और आपके मूँसे जाग निकलता हो, जब आप बिहोस हो जाती हो तो आपके मूँसे जाग निकलता हो, अगर याश्तिति ऐसा आती हो, तो इसको ठीक करने के हुमयोपैटी में बहुत कारगर दवा है, उनेन हेवा आपको उस 애pillipytic fit को भी दूर करेगी और आपको जो टेरेबल रूप से भारी रूप से भेहोशी आ रही है इसको भी खतम करके को ठीक करेगी एक साथ युन उन पुकुलर्स शिम्टर होता प्रलिपसी के पेसिंट में कि एक इपिलिप्सी के मरीज को चीटियां सरीर पे कार्ती महसूस होती है तो अगर उसको कोई ऐसा मरीज हो जिसको सरीर पे चीटियां कार्ती हुई महसूस होती हो इसको फार्मिकेशन कहते हैं तो अगर उसके फार्मिकेशन यानि चीटियां कार्ती महसूस हो तो उसको ठीक करने की हुमियोपेटी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है बराइटा मियूरियाटिकम बराइटा मियूर 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार हर वो वेक्टी ले सकता है जिसको की इपिलिप्सी यानि मिर्गी के दोरे पढ़ते हो उसको चीटी ऐसी पूरे सरीर में कारती महसूस होती हो उसको प्यास बहुत कम लगती हो और वहाँ दुबला पतला हो तो अकर या इस्थितिया हो तो आपकी निश्य दूप से दवा बरायटा मिरेटिकम हो सकती है एक साथियों एपिलिप्सी की कंडिशन में इस्थिति आ सकती है कि अटैक से पहले आपके हाथ पर कापने लगते हो अगर या इस्थिति हो कि आपके अटैक से पहले अपके हाथ पर कापने लगते हो और आपक कुछ घंटों के लिए अगर या इस्थिती है तो इसको ठीक करने की बहुत अच्छी दवा हुमियोपेटी में एपसिंथियम है आप एपसिंथियम 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं अगर आपके हाथ पैर कापते हो मिर्गी के दौरे से पहले और आप बाद में एक दो मिनट पाद जब आप रिकवर कर जाते हैं उसके बाद आपका मेंबरी लॉस कई घंटों के लिए हो जाता हो तो अपसिंथियम दवा है यहां आपके हाथ पैर की टेम्लिंग को भी रोकेगी एक्स्रीमिटीज की यहां आपके लॉस अफ मेंबरी को भी रोकेगी और आपके एपिलिप्टिक फिट्स को भी ठीक करके आपको स्वस्त बनाएगी एक साथियों मेंटल कंडिशन हो सकती है एपिलिप्टिक पेशिंट्स में कि उनको साइलेंट गिरीफ हो यानि अंदरी अंदर घुले जा रहे हैं परिसान गोई जा रहे हैं और जटके पढ़ र बहुत अच्छी दवा हों पेटी में इगनेशिया है आप इगनेशिया हमारा थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं यहां दवा आपके जटकों भी खतम करेगी और आपका जो अंदर का या दुख है इसको भी निउट्रलाइज करके आपको बनाएगी एक साथ ही निमागी शिम्टम होता है बहुत लोगों में जब उनके इहाँ Epilepsy की दिकत होती है और आइसे लोग बड़े लोजिकल होते हैं मतलब हर समय वो लाजिक लगाया करते हैं हर समय वो थक चाता माल करा करते हैं और उनके इpileptic fit पढ़ते हैं ऐसे मणें जिनके पेट में हर समय गैस रहती है, गुरुवाहाट रहती है, तो अगर इस तरह कि आपके इस्तिती है, कि आपके पेट में गैस बहुत बनती है, आप बहुत लॉजिकल टाइप बेगती हैं, हर समय जो है लॉजिक ही लगाया करते हैं, तथी साबित करा करते हैं, आपको पख्यत रहती है और आपको जट्क्य पढ़ते हैं तो आपकी drug of the choice lycopodium clevetum है, lycopodium 30 पावर में 2 दोगो उन दिन में 3 बाल लेके आप रहत पा सकते हैं, lycopodium की तकलीफें साथियों मरीजों की आम तोर पे 3-4 बजे के करीब शाम को बढ़ती हैं, यहां बहुत अच्छी दव और पेट के भारीपन को खत्म करने की, एक साथियों emergency drug आती है हुमियोपैथी में कि अगर आपके epileptic attack पढ़ रहा है तो तुरंत आप यह दवा दे सकते हैं, मरीज को रहत मिल जाएगी, जैसे ही पड़े, medical emergency में आप यह दवा दे सकते हैं, और दवा का नाम है emile nitrosum, आप em यहाँ attack पढ़े और तुरंत उसे medical आवसकता हो तो, यहाँ दवा आपको मदद करने की, उसके epileptic attack की intensity को कम करने की छमता रखती है, या उसको रोकने की छमता रखती है, बस आपको करना यह है, जैसे ही मरीज में tremors, trembling या stiffness इस्टिफनेस इस तरह का symptom आए, आप उसको emile nitrosum क mother tincture 20 drops आदे कप पानी में दे दे, एक साथी में स्टिती आदी किसी मरीज को हो सकती है कि उनके epileptic attack पढ़ा और उस समय उनकी हतेली और तलवे से भारी पसीना निकलने लगा, अगर ऐसी स्टिती हो कि आपके पाम से या फुट के सोल से, हाथ की हतेली से या पैर के तलवे से बहुत ज़्यादा पसीना, epileptic fit के दौरान निकलने लगता हो और आपको सर्दी बहुत लगने लगती हो, तो आप कोई drug of the choice है, सलीसिया, आप सलीसिया थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं, यहाँ दबा आपके epileptic fits यानी convergence को भी खतम करेगी और आपके हतेल और तलवे से जो पसीना निकलना उसको भी कम करके आपको comfort zone में पहुचाएगी, एक साथी वन स्थिती आती है कि कि किसी को epileptic अटैक पड़ा और उसको चक्कर आने लगा, वटाईगो होने लगा, तो अगर यहाँ स्थिती हो कि आपको epileptic अटैक किसी को पढ़ता हो, उसके और उसको चक्कर आता हो, तो उसको ठीक करने की हुम्योपैती में बहुत कारगर दबा है, विस्कम एल्बम, विस्कम एल्बम का अगर यहाँ स्म्टम आपसे मेल खाता है, तो यहाँ दबा आपके epileptic fit को भी ठीक करेगी, आपके वटाईगों को भी खतम करेगी और आपको स पढ़ते हों, एपिलिप्टिक अटेक्स पढ़ते हों कि अब आप सुसाइट की सिटी में आ गया हो, तो अगर यहाँ सिटी यह साती हों, तो उसकी भी हुम्योपैती में ठीक करने की बहुत कारगर दबा है, और दबा का नाम है थैस्पियम, आप थैस्पियम, थैस्पियम में दो-दोबून दिन में तीन बार ऐसे मरीज को दे सकते हैं, जिसको कि सुसाइट करने की इच्छा एपिलिप्सी के कारण होती हो, और उसमें आल्टरनेट वीपिंग एंड लाफिंग हो, यानि कि रोने लगता हो, फिर हसने लगता हो, रोने लगता हो, इस तरह का अगर करिमेनिया उसमें है, तो उसकी दवा थेस्पियम है, आप इसको धेकर उसको ठीक कर सकते हैं, एक साथियों स्थिती आ सकती एपिलिप्टिक एटेक में, मरीज को एपिलिप्टिक एटेक उस समय पढ़ सकते हैं, जब उसके पीरियट का मेंसिस का टाइम हो, ऐसी महलाएं, जिनको मेंसेस के टाइम पे कन्वलजन अटाइक एपिलिप्टिक अटेक्स पढ़ते हैं, उसको ठीक करने के हुमिपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा करना में पैसी फ्लोरा इनकाटा। ऐसे तो पैसी फ्लोरा साथियों नींद की बहुत अच्छी दवा होती है लेकिन यहां एक प्लिप्टिक अटेक्स पढ़ गए हैं तो आप ऐसी फ्लोरा इनकारनाटा लेकर उन अटेक्स को खातम कर सकते हैं यह साथियों को दवायती एपिलिप्टिक फिट्स की यानि मिलगी के दौरे की दवायती साथियों बहुत कारगर हैं लेकिन जैसा हमने बताया एपिलिप्टिक फिट्स क्योंकि यहां ब्रेन से जुड़ी बात होती है आपका सेंटर नर्वस सिस्टम अनकॉश इस्टेट म ही कोई भी दवा लीजेगा यह अपनी तरफ से दवा ना लीजेगा अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो आप नीचे दिये गए WhatsApp नंबर पर आप notification panel में उस पर अपनी query WhatsApp कर सकते हैं या फिर YouTube notification panel में अपनी query को लिख सकते हैं कोसिस करूँगा आपकी बात का जवाब दे सकूँ अगर साथ यहां वीडियो आपको समाज के लिए अच्छा लगा हो लापकारी लगा हो किसी की मदद करने वाला लगा हो तो इस video को लाइक करियेगा शेयर करियेगा और परिवार में अपने रिस्तेदारों में आने लोगों को प्रिद करियेगा हम लोगों से जुड़ने के लिए और bell notification के आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो पाते रहीएगा आपका साथ यों इतनी देर हमाई साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत सादुवाद आपका साथ LAKP बहुत-बहुत बहुत-बहुतe करते हैं